मायके पीहर से पत्नी नहीं आई तो युवक ने अपना गला रेतकर सुसाइड कर लिया। फिलहाल पुलिस इस मामले को लेकर अभी कुछ भी बोलने से बच रही है। घटना के समय युवक घर पर अकेला था। मामला झुंझुनू शहर के बाकरा रोड इलाके का है। कोतवाल राम मनोहर ठोलिया ने बताया, इस्लाम नगर पंवार स्कूल के पास इमरान, जिसकी उम्र 25 वर्ष थी, युवक के खुद की गर्दन पर चाकू से वार कर सुसाइड की सूचना मिली थी। अस्पताल पहुंचे तो युवक की मौत हो चुकी थी। पहली नजर में मामला खुदकुशी का लग रहा है। मामले की जांच कर रहे अभी तक परिजनों की ओर से रिपोर्ट नहीं दी गई है। बॉडी को बीडीके अस्पताल में मोर्चरी के लिए रखवाया गया है। झुंझुनू शहर के इस्लाम नगर में स्थानीय लोगों ने बताया कि इमरान खानजादा पुत्र सलीम खानजादा सब्जी का ठेला लगाता था। मकान में वह अपनी बीवी बच्चों के साथ रहता था। पाँच साल पहले उसकी शादी हुई थी। दो बच्चे इमरान अपने परिवार में अलग रहता था। इन दिनों बीवी मायके गई हुई थी। इमरान मंगलवार को अपनी पत्नी के मायके से ही लौटा था। जानकारी में सामने आया कि इमरान का पत्नी से विवाद चल रहा था। वह उसे लेने अपने ससुराल गया था। शाम करीब साढ़े छह बजे लौटने के बाद उसने गले को चाकू से काटकर सुसाइड कर लिया। लोगों ने बताया कि घटना के दौरान घर का मुख्य दरवाजा खुला हुआ था। इमरान पेट के बल घर के आंगन में पड़ा हुआ था। उसके गले से लगातार खून बह रहा था। घर के पास से निकलने वाले एक युवक ने इमरान को पड़े देखा। वह चिल्लाकर मोहल्ले के अन्य लोगों को जानकारी दी। इसके बाद काफी संख्या में लोग जुट गए। मौके पर मौजूद लोगों ने ऑटो में युवक को बीडीके अस्पताल पहुंचाया, जहां डॉक्टरों ने उसे मृत घोषित कर दिया।
इमरान नाम के व्यक्ति ने स्वयं के द्वारा गला काट लिया, जिसमें उसके घर वाले हॉस्पिटल बीडीके में लेके आए थे। डॉक्टर ने उसको चेक करके मृत घोषित कर दिया। लाश को पोस्टमार्टम के लिए मोर्चरी में रखवाया गया है। उसकी पत्नी द्वारा जो रिपोर्ट दी गई है उसको दर्ज कर लिया गया है, अनुसंधान कर रहे हैं और सुबह उसका पोस्टमार्टम करवाया जाकर लाश परिजनों को सुपुर्द की जाएगी।
नाम तो अभी को भाया को हो मोहम्मद इमरान, सलीम जी का लड़का है। वे सब्जी को कारोबार कराया करे, सब्जी की रेडी वगैरह लगाया करे, अपने बाजार में भी लगाया करे, बस डिपो के पास भी लगाया करे। करीबन यह घटना ही करीबन पाँच साढ़े पाँच बजे के बीच की बात है। जिस टाइम पर मैं तो बाजार गए हो और मैं बाजार से आने का टाइम पर वापस आयो, जिस टाइम पर मोहल्लो भेड़ा हो रहा है, आस पास का जितना भी है सब भेड़ा हो रहा है पास में। मैं तो आए के बाद मन बेरो फुटे के भाई अड़े कोई हादसा हो गया, बताओ कोई गड़ा गड़ा काट लिया अपना पड़ोसी इमरान। मेरे को भी घर से फोन गए मेरी वाइफ को कि भाई ऐ की कोई बात हो गई है, मैं तो हो भी को नहीं, मैं तो बाजार में गए हो, मैं तो आने के बाद मेरे फुटे जब तक तो एम्बुलेंस वगैरह आ गई है, माने उधर से उठा लिया हा, लेके भी गया हॉस्पिटल। अब हॉस्पिटल जाने के बाद में बाकी मौत हो गई है। अब आगे देखो क्या कार्रवाई हुआ है। परेशान तो कुछ ही नहीं, वो तो आराम से आपको काम एकदम काम आता खाता हो, नमाज पढ़ते हो पांचों टाइम की, और रेडी भी लगाया करते हो सब्जी वगैरह की, और बाकी तो घर में तो कोई दिक्कत आदमी मैं तो आमने सामने अपना घर है, सामने सामने मेरा घर है, लेकिन कदे भी मतलब ये बात में डिस्कस ही नहीं है कि कोई परेशानी है, लाग तो भी कोई नहीं कोई परेशान है कि आदमी अच्छा कमा तो खाता हो, अब बेरो को नहीं क्या बात है।